असलाम अलेकूं सद्र की इजाज़से मेरे मकाले का उन्वान है जदीद उलूम की तद्रीश और उर्दू मसालों इमकानाद आज हम वक्त के उस पड़ाव पर हैं जहां साइंस और टेकनोलाजी के बगएर जिंदगी बसर करने का तसवूर भी खत्म हो गया है आमिर खान की फिल्वित रीडियर का एक मकालमा है कि पैंट की जिब से लेकर पिन की निप तक हम मशीनों से घिरे हुए हैं ये मशीने साइंस ही की देन हैं जदीज साइंसी उलूम की बरक रफतारी ही कुछ ऐसी है कि पतलून का पैंट हो गए और कलम का पिन बन गया पता ही नहीं चला है यानि कब हमारी जबान का लफ़ हमसे दूर हो गया और उसकी जगहां दूसरी जबान के लफ़ ने ले ली हमें इसका एहसास ही नहीं हुआ लेकिन अगर बनाजर इनसाफ देखें तो ऐसा होना ना तो गैर फितरी है और ना ही किसी तोर पर मनफी क्योंकि हर जिन्दा जबान इसी तरह से दूसरी जबानों के अतराद कबोल करती है और उसे कबोल करना भी चाहिए लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या किसी बड़ी जबान का सैलाब हमारी जबान को बहा ले जाएगा जाहिर है इसके अमकानात मौजूद हैं अगर हमारी जबान जदीद उलूम और मालूमात का साथ ना दे सकेगी तो ऐसा ही होगा क्योंकि असरहाजिर में जो जबान जदीद उलूम और मालूमात की जबान होगी और जिसमें जदीद तरीन तहकीकी मवाद मौजूद होगा वो बड़ी ही आसानी से एक मौसर आलमी जबान का मकाम हासिल कर लेगी और फिर यही जबान राप्ते की जबान भी बन जाएगी मौजूदा दोर में अंग्रेजी जबान ने यह मकाम हासिल कर लिया है क्योंकि आज ये जबान जदीद उलूम के नक्ते नजर से इंतहाई मुकमल जबान करार दी जा सकती है जदीद उलूम की जितनी भी शाखें हैं चाहे वो medical science हो, computer science हो, natural science हो, formal science हो जो भी मैदान हैं इन तमाम से मुतालिक जितनी एहम मालूमात हैं वो सब इसी जबान में मौझूद हैं इसलिए मौझूदा दौर में जदीद उलूम की सबसे बड़ी जबान अंग्रेजी है ये बात भी अपनी जहां दुरुस्त है कि इस दुनिया की तरफकी में बहुत सारे ऐसे ममालिक शामिल हैं जिनके जबान अंग्रेजी नहीं हैं मसलन रूस चीन जापान वगएरा लेकिन ये भी अपने मुल्क के बाहर पूरी दुनिया में अपनी साइंस टेकनलोजी या अपने किसी भी प्रोड़क्ट की खरीद फरोख्त करते हैं तो उन्हें भी अंग्रेजी का इस्तमाल करना पड़ता है या अंग्रेजी का सहरा ले इनका मसला ये है कि इनकी अपनी जबान में जदीद साइंस और टेकनलोजी से मुतालिक अलफाज और इस्तलाहा की बड़ी कमी हैं जिसका नतीजा ये निकलता है कि बाहर से आने वाली हर नई टेकनलोजी अपने मुतालिका अलफाज और इस्तलाहा भी साथ ले आती है और फिर ये आलफाज और इभान में शामिल होकर राइज हो जाते हैं। मौजूदा दोर में बहुत से ऐसे ही आलफाज और इस्तिलाहत आज हमारी जबान में शामिल होकर इसका हिस्सा बन गए हैं। मसलन मुबाइल, इंटरनेट, फेस्बुक, सेटलाइट, वार्टसअप, कम्प्यूटर, हार्डवेर, साफ्टवेर वगएरा। कुछ और पहले जाएं तो कार, मोटर, टेलिग्राम, वायरलेस, बस वगएरा। बजाहिर इसमें कोई काबल एतराज बात भी नहीं, लेकिन इसका नतीजा ये हो रहा है कि हमारी जबान में इन अलफाज औ इस्तलाहात के मुरादफात मुझूद में नहीं आपा रहे हैं, जिसकी वज़े से जदीद उलम का वो डिसकोर्स अर्दू या दूसरी हिंदूस्ता नहीं जबान में अभी खायम नहीं हो सका जो अंग्रेजी में मौझूद है, सवाल ये पैदा होता है कि क्या एक बड़ी तरक्या तरिक्की आफ़ता जदीद इलमी जबान के तोर पर अंग्रेजी में महारत पैदा की जाएं और इन तमाम उलूम का इलम अंग्रेजी के जर पर इस हद तक नहीं सीख सकता कि वो उन तमाम उलूम को समझ सके या उन से मतालिक मालूमात हासिल कर सके किसी भी मुलक में ऐसा शायद कभी नहीं हुआ लेकिन ये जरूर होता है कि उस मुलक के कुछ लोग या एक तबका बड़े अपने दोर की बड़ी इलमी जबान में का और फिर तरजमे के इस अमल के जरीए उस जबान में एक इलमी और तहकीकी मदाद पैदा होता है ठीक इसी तरह जैसे अरबों ने यूनानी उलूम को अरबी में तरजमा किया अरबों के इन तराजिम की वज़े से अरबी में एक बड़ी फिक्री बहत हुई और नतीजा ये काम तरजमा के जरीए ही हो सकता है जब हम जदीद उलूम को तरजमे के जरीए अपनी जबान में मुन्तखिल करते हैं तो फिर हमारी जबान में वो उस सथ पैदा होती है कि वो एक इलमी जबान बन सके क्योंकि तरजमे के जरीए नई मालूमात के आने से हदफी जबान में नए नजरियात को फरोग हासिल होता है और फिर यही नए नजरियात एक जदीद इल्मी डिसकोस हद्वी जबान में कायम करते हैं। यही मामला हमारा अर्दू के साथ भी होना चाहिए। अर्दू में ये पेशोरफ होतो रही है लेकिन इस तरह से लेकिन इस तरह से बड़ा और मनजब काम नहीं हो रहा है कि जिस तरह से खुद अंग्रेजी वालों ने किया उन्होंने दुनिया के तमाम मुलकों में जाकर वहां की जो बड़ी इल्मी जबाने थी और उनमें जो भी आहम किताबे थी उन सब को अंग्रेजी में मुंदखिल किया और इस हद तक किया क कि आज ये सूरते हाल है कि अगर हम अपने यहां की तारीख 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 तमद्दुन तहदीब तफाफ़त रसूम और रवाज मजब और अफकार और नजरियात और सियासी और समाजी नजाम के तालुक से अगर कोई मियारी किताब की तलाश करते हैं तो हमें बड़ी ह आज हम अरदू में जदीद अलुम की तदरीज की बात करते हैं या तो अंग्रेजी जूद लाजिम के हैसियत अफियार कर ल ακर लाती है या तक अगर अंग्रेजी से मदद लिए ये तसवर भी मुहाल है कि अरदू में जदीद अलुम पढ़ाया जासके हैं ये है कि तद्रीज के नुक्ते नजर से अर्दू के एक बड़ी इलमी जबान बनने के इमकानात खत्म हो दे आते हैं क्योंकि हर नई इलमी इस्तिला के लिए हमें अंग्रेजी की तरफ देखना पड़ता है जिसका नतीजा ये है कि जदीद साइन्स और टेकनोलाजी के मौसर और काम्याब तद्रीज अर्दू में मुम्किन नहीं हो पाती हम अगर ये सोचें कि अंग्रेजी से नाबलद रहें और जदीद उलूम पर दस्टगाह हासिल कर लें तो ये एक नामुम्किन बास सी ये सही है कि हम किसी भी इलम को दूसरी किसी भी जबान में पढ़ और समझ सकते हैं लेकिन अक्तिसाब का ये अमल हमें बड़ी दूर तक नहीं ले जाएगा क्योंकि मादरी जबान के अलावा किसी भी इक्तिसाबी जबान की अपनी हुदूद होती हैं यही वज़ा है कि जदीद उलूम और साइंस के तालुक से हमारी जबान में कोई बड़ा नजरिया फरो तो उसे अपनी मादरी जबान में ही पेश करता है इसी लिए हम दूसरी जबानों से एक्तिसाब तो कर सकते हैं लेकिन ये एक्तिसाब बड़े पैमाने पर हो और उसे तर्जमे के जरिये मुकमल किया जाए ये नहीं कि हजारों में से दो चार किताबों का तर्जमा कर दिया है और इदारों के जरिये भी जब ये तराजिम कसरस से होंगे तो हमारे यहां भी इन उलूम के तालुक से नजरियात और इफकार पैदा होंगे जैसा कि मजभी और अद्वी तराजिम के जरिये अर्दू में हुआ अब्तिदा में हमने मजभ के लिए अर्बी और अदब के ये फार्सी की तरफ देखा इन दोनों से हमने तर्जमे के तर्जमे भी किया और फिक्री सता पर इन से इस्तिफादा भी किया हमारे तमाम अद्वी मबाहिस बड़ी हद तक फार्सी के जरीए ही हम तक पहुँचें यही मामला दीनी उलूम और इसलामी तारीख तमद्दून का भी है कि इन अब्तिदा में सूफिया कराम ने तबलीग दीन के लिए मकामी जबान का सहरे लिया इन मकामी जबानों में खड़ी बॉली भी शामिल थी जो आगे चलकर अर्दू कह लई इन सूफिया और उलूमा की काविसों से इसलाम के दीनी अकाइद और शर क्रणिलोजी के हवाले से नहीं कह सकते हैं खा वो मेडिकल साइन्स ओग तक कम्प्यूटर साइन्स के मतालिक मालूमात हो या जदीत जराय बलाइ्स के मुतालिक मालूमात ऊर्दू अभी भी एक कम मया बहल सी नहीं करार दी जायेकी जो उन जब तक उर्दू एक बड़ी इलमी जबान नहीं बनेगी तो उसमें जदीद उलूम की तद्रीश कैसे मुंकिन हो सकेगी